नमस्कार दोस्तों, Learner.com में आपका स्वागत है, आज हम बताएंगे कि कैसे आप अपनी Toyota Fortuner के अंदर navigation का प्रियोक कर सकते हैं, हम बात कर रहे हैं नए model की, जो की 2021 का model है, अचली इससे पहले जो Fortuner आती थी, उसके अंदर chip-based navigation होता था, जिसमें की offline maps चलते थे, बट अब वाली Fortuner आई है, 2021 models, उनके अंदर navigation जो चलता है, वो real-time navigation है, smartphone-based navigation, जो की Android Auto या Apple CarPlay के तुरू चलता है, तो आपको सबसे पहले जानना है कि Android Auto आप किस तरह से connect करते हैं, उसके लिए हम आपको, हमारी एक separate video है, उसका link आपको description में हम share कर देते हैं, तो जैसे ही आपने Android Auto च चलाने के लिए आपको क्या करना है, बिल्कुल simple process है, Android Auto आइकन पर आप click करेंगे, तो इसमें आगर आप देखें, सबसे पहला आइकन आपको मिलेगा, Maps का, उस पर आप click करेंगे, तो आपका navigation screen open हो जाता है, यह जो interface आप देख रहे हैं, simple Google Maps वाला interface है, जो की आपके smartphone पर चलता है, आपको यहाँ पर search पर जाकर अपनी destination डालनी है, मालनीजे हम इस समय चंदिगर या New Delhi के लिए search करते हैं, तो आप यहाँ से type भी कर सकते हैं, या फिर जिस तरह है recent में दिखा रहा है New Delhi, तो हम जैसी उस पर click करेंगे, सबसे पहले ही आपको distance और time सब कुछ इसमें आप New Delhi पहुंच जाएंगे, और इसके बाद जैसी आप गाड़ी ड्राइव करना शुरू करेंगे, आपका turn by turn navigation या आपको बताता जाएगा, जिस तरह से आपके smartphone में बताता है, अब आपको इसका एक shortcut method और बता रेता हूं, जिससे कि आप इसको voice tag के through भी search कर सकते हैं, जो आप press करकर रखें, navigate me to New Delhi, तो देखेंगे कि same process है, बट ये एक shortcut method है, तो आप गाड़ी चलाते समय एकदम से कहीं का navigation on करना चाहते हैं, इस प्रकार भी आप वो चीज़ कर सकते हैं, I hope navigation वाला पार्ट आपको काफी अच्छे से समझ में आ गया होगा, हम आपसे request करते हैं, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए, थैंक यू वरी मच,